Hello friends, welcome to my channel UPPCS with Chauhan. तो दोस्तों, मेरा नाम है कीरत चौहान। गाइस, यहाँ पे हम कर रहे हैं ghatna chakra 2021 की सीरीज़, और जिसमें हम भारतीय राज राज व्यवस्था एवं शासन कर रहे हैं। आज हम स्टार्ट करेंगे चैप्टर नंबर 29 का पार्ट वन। तो गाइस, ये है हमारा उच्च न्यायालय अधि एवं अधीनस्थ न्यायालय के बारे में पढ़ेंगे यहाँ पे। चलिए एक बार देख लेते हैं सिलेबस, then आगे बढ़ते हैं। तो गाइस, हम जो है ना दोनों साइड आप देखते हुए चलिएगा कि हम लोगों ने क्या कर लिया। अभी फ़िलहाल जो है हम चैप्टर नंबर वन से हमने स्टार्ट कर दिया है और बिना कोई चैप्टर स्किप किए चैप्टर नंबर ट्वेंटी नाइन पे हम पहुंच गए हैं। तो गाइस, जो चैप्टर नंबर ट्वेंटी नाइन है, जैसे कि आप यहाँ देख पा रहे हैं, थोड़ा सा बड़ा है तो दो पार्ट में ये हमारा कंप्लीट होगा, ठीक है। तो चलिए फिर क्या करते हैं, स्टार्ट करते हैं। उससे पहले दोस्तों, अगर आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को करिएगा लाइक, और चैनल को अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो गाइस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। एंड वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि आपको कैसी लगी, और कुछ कमियां हो तो बिल्कुल कमेंट करके आप वो भी बताइएगा। चलिए यहाँ हम बात करने जा रहे हैं हाई कोर्ट की और फिर अधीनस्थ न्यायालय जो होते हैं उनकी, ठीक है। चलिए यहाँ देखते हैं, लिखा है कि भारतीय संविधान के तहत राज्यों के न्यायिक प्रशासन में उच्च न्यायालय की स्थिति शीर्ष पर होती है। तो गाइस, न्यायिक प्रशासन में अगर हम शीर्ष पर किसकी स्थिति होती है तो बात करते हैं तो उच्च उच्च न्यायालय यानी कि हाई कोर्ट की। तो भारतीय संविधान में राज्यों के लिए उच्च न्यायालय हेतु भाग छः के अध्याय पाँच के तहत आर्टिकल 214 से लेकर 231 तक में प्रावधान किया गया है। तो आप ज़्यादातर क्या किस पे ध्यान दीजिएगा, इस भाग छः पे ध्यान दीजिए। तो भाग छः पे क्या हमें मिल रहा है, हाई कोर्ट के बारे में। कितने भाग होते हैं हमारे संविधान में, 22। तो 22 में से जो छठा है वो क्या है आपका, हाई कोर्ट के बारे में है। और आर्टिकल है यहाँ पे 214 से लेकर 231। चलिए अभी हम देखेंगे कि सारे तो इंपॉर्टेंट नहीं होते हैं इस कुछ इंपॉर्टेंट होते हैं उसकी हम बात कर लेंगे, बाकी स्किप कर देंगे। मतलब उसके बारे में तो पढ़ेंगे बट आर्टिकल नहीं भी याद होता है तो कोई ऐसी टेंशन की बात नहीं है। यहाँ लिखा है कि प्रत्येक राज्य के लिए एक उच्च न्यायालय की व्यवस्था की गई है, लेकिन सातवें संविधान संशोधन 1956 द्वारा संसद को आर्टिकल 231 के तहत, ये सबसे लास्ट वाला 231 के तहत यह अधिकार दिया गया है। अच्छा, किसको अधिकार दिया गया है? संसद को। आर्टिकल 231 के तहत कौन सा अधिकार दिया गया है कि विधि द्वारा दो या दो से अधिक राज्यों के लिए, ठीक है। अब देखिए समझिएगा, दो या दो से अधिक राज्यों के लिए, राइट, ये कुछ इस तरह से, अथवा दो या अधिक राज्यों और किसी संघ राज्य क्षेत्र के लिए एक साझा, यानी कि एक स्टेट भी हो सकता है, एक यूनियन टेरिटरी भी हो सकता है, दो स्टेट और एक यूनियन टेरिटरी भी हो सकता है, मतलब कुछ इस तरह से, ठीक है। तो संघ राज्य क्षेत्र के लिए एक साझा उच्च न्यायालय की स्थापना कर सकती है। मतलब किस आर्टिकल के तहत? 231 के तहत। कौन कर सकती है गई संसद? क्या कर सकती है कि देखिए हाई कोर्ट हर स्टेट के लिए तो ठीक है, मान लिया होता है, ठीक है, लेकिन अगर ऐसा भी हो सकता है कि दो स्टेट के लिए एक ही हाई कोर्ट से काम चला लें, या कोई एक स्टेट ले लें, एक यूनियन टेरिटरी ले लें और एक ही हाई कोर्ट से हम काम चला लें, ठीक है। तो ये इसमें कहा गया है। आर्टिकल भी देख लिया। और कौन ये करता है? कई संसद का काम है ये करना। आर्टिकल 230 के तहत संसद विधि द्वारा किसी संघ राज्य क्षेत्र यानी कि यूनियन टेरिटरी पर किसी उच्च न्यायालय की आधिकारिकता का जो है विस्तार कर सकेगी और किसी संघ राज्य क्षेत्र से किसी उच्च न्यायालय की आधिकारिकता का अपवर्जन कर सकेगी। मतलब ये काम भी देखिए किसका है, संसद का है कि किसी यूनियन टेरिटरी को हाई कोर्ट मतलब किसी जो आपका यूनियन टेरिटरी पर किसी हाई कोर्ट की आधिकारिकता का विस्तार भी कर सकती है, हटा भी सकती है। ये भी काम कौन करेगा? संसद करेगी। चलिए फिर लिखा है आर्टिकल 214 के अनुसार प्रत्येक राज्य के लिए एक उच्च न्यायालय होता है। तो गाइस ये हो गया आपका इंपॉर्टेंट आर्टिकल। तो 214 में कहा है कि हर एक राज्य को एक उच्च न्यायालय होना चाहिए। फिर आर्टिकल 215 के तहत क्या है, प्रत्येक उच्च न्यायालय जो है अभिलेख न्यायालय होता है। अभिलेख, अब चलिए समझते हैं अभिलेख न्यायालय। तो 215 में अभिलेख न्यायालय बोला है हाई कोर्ट को। तो अभिलेख, अभिलेख न्यायालय होने का तात्पर्य क्या है कि हाई कोर्ट के जो निर्णय होते हैं, उनके जो आदेश होते हैं आदि, जो हाई कोर्ट के नीचे वाले न्यायालय होते हैं यानी कि अधीनस्थ न्यायालय के लिए क्या होते हैं, बाध्यकारी होंगे। मतलब इसने कहा कि सपोज कि ऊपर है हाई कोर्ट, उसके नीचे होते हैं अध्यस्त अधीनस्थ न्यायालय। अब हाई कोर्ट के कुछ निर्णय हैं, कुछ आदेश हैं, तो वो इनके लिए क्या हो जाएंगे, बाध्यकारी हो जाएंगे। और उनको अपने अवमानना के लिए, यानी कि जो हाई कोर्ट है उसको अपनी अवमानना के लिए दंड देने का, देने सहित ऐसे न्यायालय की सभी शक्तियां होंगी। मतलब ये क्या है, अगर उनकी अवमानना की जाती है तो दंड दे सकते हैं, ठीक है। तो I hope आप लोग को इतना समझ में आया होगा। फिर इसमें लिखा है आर्टिकल 216 के अनुसार प्रत्येक हाईकोर्ट उच्च न्यायालय मुख्य न्यायमूर्ति और ऐसे अन्य न्यायाधीशों से मिलकर बनेगा जिन्हें राष्ट्रपति समय समय पर नियुक्त करना आवश्यक समझेगा। मतलब इसने कहा ये है आपका हाई कोर्ट, तो इसके अंदर एक तो होगा चीफ जस्टिस प्लस और भी बहुत सारे न्यायाधीश होंगे यानी कि जजेस होंगे, ठीक है। तो इसमें होंगे, ठीक है। और इन्हें कौन नियुक्त करता है गाइस, इन्हें नियुक्त करने का काम करता है प्रेसिडेंट यानी कि राष्ट्रपति। चलिए आगे बढ़ते हैं। फिर लिखा है उच्च न्यायालय के जो न्यायाधीश होते हैं यानी कि जजेस होते हैं उनकी नियुक्ति राष्ट्रपति करता है, ठीक है।
फिर लिखा है उच्च, ये भी इंपॉर्टेंट है गाइस कि जो हाई कोर्ट के न्यायाधीश होते हैं ना, उनकी नियुक्ति कौन कर रहा है? राष्ट्रपति कर रहा है। और जो सुप्रीम कोर्ट के न्यायाधीश होते हैं उनकी नियुक्ति भी कौन करता है? राष्ट्रपति करता है। तो ऐसा नहीं है कि आप कहें जो सुप्रीम कोर्ट के न्यायाधीश की राष्ट्रपति कर रहा है और जो हाई कोर्ट है उसके न्यायाधीशों की कौन कर रहा है? गवर्नर कर रहा है। तो इसमें कंफ्यूज मत होइएगा कि ये राज्य में है इसलिए गवर्नर कर रहा होगा, ठीक है, क्योंकि राष्ट्रपति और गवर्नर भाई भाई होते हैं एक तरीके से देखा जाए तो, ठीक है, मतलब एक जैसा काम होता है उनका, उसका राष्ट्रपति का केंद्र में होता है, गवर्नर का राज्य में होता है। तो यहाँ पे आप कंफ्यूज मत होइएगा गवर्नर को लेके, ये भी राष्ट्रपति वो भी राष्ट्रपति। फिर इसने कहा जो हाई कोर्ट होता है, हाई कोर्ट के जो न्यायाधीश होते हैं वो बासठ वर्ष की आयु तक अपने पद पद को धारण करते हैं। तो ये बताइएगा कि वैसे ही अगर हम बात करें सुप्रीम कोर्ट के न्यायाधीश की तो वो कितने वर्ष तक अपने पद पर रहते हैं, ये ज़रूर एक बार कमेंट करके ज़रूर बताइएगा अगर आपको पता हो तो। फिर लिखा है उच्च न्यायालय के न्यायाधीश राष्ट्रपति को संबोधित करके संबोधित अपने हस्ताक्षर सहित लेख द्वारा त्यागपत्र देते हैं। मतलब इसने कहा कि जो हाई कोर्ट है, हाई कोर्ट के जो जजेस होते हैं वो अपना त्यागपत्र किसको देते हैं, तो वो देते हैं प्रेसिडेंट को, ना कि गवर्नर को। यहाँ कंफ्यूज मत होइएगा गाइस, ठीक है। तो ये किसको देते हैं? राष्ट्रपति को देते हैं। फिर उच्च न्यायालय के न्यायाधीशों को राष्ट्रपति के आदेश से पद से हटाया जा सकता है, यानी कि राष्ट्रपति आदेश करे तो इन्हें पद से हटाया जा सकता है। राष्ट्रपति ऐसा आदेश संसद के प्रत्येक सदन द्वारा कि उसी सत्र में विशेष बहुमत से पारित प्रस्ताव के आधार पर ही जारी कर सकता है। ये नहीं है कि राष्ट्रपति आए और उन्होंने कहा कि भैया हाई कोर्ट का ये जज है इसे नहीं हटा दो, नहीं गाइस। तो यहाँ पे भी देखिए संसद की भूमिका है कुछ, ठीक है। मतलब संसद में क्या होगा, एक प्रस्ताव आएगा वैसा, ठीक है, और उसे क्या है उसी सत्र में जब हटाया जा रहा है उसी सत्र में क्या है विशेष बहुमत से उसे पारित होना पड़ेगा। अगर संसद में ये पारित हो जाता है फिर आती है राष्ट्रपति की बारी, वो क्या करेगा, हाई कोर्ट का जो ये जज था उसको हटा देगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। तो इसने लिखा है हाई कोर्ट यानी कि उच्च न्यायालय के न्यायाधीशों को भी उच्चतम न्यायालय के न्यायाधीशों के समान प्रक्रिया तथा सिद्ध कदाचार और अक्षमता के आधार पर हटाया जाता है। मतलब देखिए सेम प्रक्रिया होती है, जैसे सुप्रीम कोर्ट के न्यायाधीश को हटाया जाता है वैसे ही हाई कोर्ट के न्यायाधीश को भी हटाया जाता है। और कारण क्या है, सिद्ध कदाचार और अक्षमता ये भी दोनों के लिए बराबर है, यानी कि सुप्रीम कोर्ट का न्यायाधीश भी इसी तरह इसी कारण से हटाया जाता है और हाई कोर्ट का न्यायाधीश भी इसी कारण से हटाया जाता है। अब लिखा है आर्टिकल 217 दो के तहत उच्च न्यायालय के न्यायाधीश पद के लिए जो योग्यता होनी चाहिए वो क्या होनी चाहिए, वो योग्य कैसे होगा। तो इसमें लिखा है कि भारत का नागरिक है, जो भारत का नागरिक है, ठीक है, तो भारत का नागरिक होना तो जरूरी है। लिखा है ऐसे व्यक्ति जो किसी हाई कोर्ट, गाइस ये समझिएगा इंपॉर्टेंट है, ठीक है। अब इसके पॉइंट्स समझिएगा, दो तीन पॉइंट्स इंपॉर्टेंट है और समझिएगा आसान भी है। लिखा है ऐसा कोई व्यक्ति, देखिए भारत का नागरिक तो होना ही चाहिए उसको। फिर लिखा है ऐसा व्यक्ति जो किसी उच्च न्यायालय या ऐसे दो या अधिक न्यायालयों का लगातार न्यूनतम दस वर्ष तक क्या है अधिवक्ता रहे, ठीक है, अधिवक्ता यानी एडवोकेट हो गया, ठीक है इस तो इसने कहा कि पहला, इसने कहा कि हाई कोर्ट है कोई, ठीक है, एक हाई कोर्ट या एक से ज़्यादा हाई कोर्ट का दस साल तक ये क्या रहे, एडवोकेट रहे, यानी कि अधिवक्ता रहे, दस साल तक इसने ऐसे काम किया हो। फिर लिखा है ऐसा व्यक्ति जो न्यूनतम दस वर्ष तक भारत के राज्य क्षेत्र में न्यायिक पद धारण कर चुका हो, इन, ठीक है, तो ये हो गया, ये भी न्यूनतम दस वर्ष के लिए है गाइज, ठीक है, वो भी दस वर्ष के लिए था। आगे बढ़ते हैं। फिर लिखा है आर्टिकल दो सौ दो, दो सौ दो तीन घ के अनुसार हाई कोर्ट के न्यायाधीश के वेतन भत्ते राज्य की संचित निधि पर भारित, भारित होते हैं। अगर हम वहीं सुप्रीम कोर्ट के न्यायाधीश की बात करते हैं तो गाइस उसकी भारत की संचित निधि पर होते हैं, ठीक है। और जो हाई कोर्ट के हैं वो किसके, किसकी संचित निधि पर उनके वेतन और भत्ते होंगे, राज्य की संचित निधि से इनको वेतन भत्ते दिए जाएंगे। और जो इनकी पेंशन होती है ना गाइस, वो भारत की संचित निधि पर भारित होती है। देखिए यहाँ पे इंपॉर्टेंट हो गया आप समझना, ठीक है। यहाँ पे लोग कंफ्यूज हो सकते हैं कि राज्य की संचित निधि या फिर भारत की संचित निधि। तो राज्य की संचित निधि पर, निधि से हम क्या क्या करते हैं, जो हाई कोर्ट का न्यायाधीश है उसका वेतन और उसका भत्ता कहाँ से निकलते हैं, राज्य की संचित निधि से। और जब पेंशन की बात करते हैं दोस्तों तो वो हम निकालते हैं भारत की संचित निधि से। तो दोनों हो गया अलग, ये आपको पता होना चाहिए, क्योंकि यहाँ पे कंफ्यूजन हो सकता है, क्वेश्चन आ गया तो यहाँ हम गलत कर सकते हैं, क्योंकि यहाँ दो अलग अलग चीज़ें बोल दी गई हैं। फिर लिखा है आर्टिकल 223 के अनुसार उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश का पद रिक्त होने पर या अनुपस्थित रहने पर, ठीक है, हम यहाँ बात कर रहे हैं चीफ जस्टिस की यानी कि मुख्य न्यायाधीश की, तो इसका पद रिक्त है, वैकेंट है या फिर वो अनुपस्थित एब्सेंट है, तो, तो क्या होगा, रहने पर उस न्यायालय के अन्य न्यायाधीशों में से कार्यकारी मुख्य न्यायाधीश की नियुक्ति राष्ट्रपति करते हैं। मतलब सपोज हम हाई कोर्ट हैं, यानी मान लेते हैं हम कलकत्ता हाई कोर्ट में बैठे हैं, तो यहाँ पे जो आपका मुख्य न्यायाधीश था, चीफ जस्टिस ऑफ, ठीक है, चीफ जस्टिस था, कहाँ का, कलकत्ता हाई कोर्ट का, तो वैसे ये हो गया आपका एब्सेंट या अभी है नहीं वो। अब क्या करेंगे, जो और जजेस होते हैं ना उनमें से किसी को उठा के इनकी चेयर पे बिठा देंगे, और बिठाने का काम यानी कि नियुक्त कौन करता है, वो करते हैं प्रेसिडेंट, ठीक है। अब लिखा है आर्टिकल 224 के तहत राष्ट्रपति किसी उच्च न्यायालय के कार्य में अस्थायी वृद्धि या कार्य के बकाया रहने के कारण सम्यक रूप से अर्हित व्यक्ति को दो वर्ष से अधिक अवधि के लिए अपर न्यायाधीश के रूप में नियुक्त कर सकता है, यानी एडिशनल जज। यानी कि इसने कहा कि राष्ट्रपति को ऐसा लगता है भैया बहुत सारा काम पेंडिंग है, समय से पूरा नहीं हो पा रहा, यहाँ हमें जजेस की ज़रूरत है, तो ये क्या करते हैं, एडिशनल जज को नियुक्त करते हैं दो वर्ष से अधिक अवधि के लिए। ठीक है, I hope आप लोग को समझ में आया होगा। अगर काम बकाया है यानी कि पेंडिंग है, हो नहीं रहा है, हमें ज़रूरत है जजेस की, हमें लगता है कमी है जजेस की, तो राष्ट्रपति कुछ ऐसा काम कर सकते हैं। अब लिखा है तथा किसी उच्च न्यायालय के किसी न्यायाधीश के अनुपस्थित रहने या कर्तव्यों के पालन में असमर्थ रहने की अवधि तक के लिए सम्यक रूप से अर्हित किसी व्यक्ति को कार्यकारी न्यायाधीश यानी कि एक्टिंग जज के रूप में नियुक्त कर सकते हैं। गाइस यहाँ पे भी कुछ वैसा ही है। तो यहाँ पे लिखा है कि न्यायाधीश कोई अनुपस्थित है या फिर अपने जो उसके कर्तव्य है उसका पालन ठीक से नहीं कर पा रहा है, तो हम एक्टिंग जज का यूज़ करते हैं। तो वो एक्टिंग जज आता है यानी कि कार्यकारी न्यायाधीश को नियुक्त कर दिया जाता है। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं फिर हम। अब लिखा है ऐसे न्यायाधीश भी, अब जो ये एक्टिंग जज की हम बात कर रहे हैं यहाँ पे यानी कि कार्यकारी न्यायाधीश की, तो ऐसे लिखा है कि ऐसे न्यायाधीश भी बासठ वर्ष की आयु तक अपना पद धारण कर सकते हैं। ठीक है, नॉर्मली वैसे हम बात कर रहे थे तो भी बासठ वर्ष, यहाँ हम बात करें तो भी बासठ बासठ वर्ष। वैसे सुप्रीम कोर्ट के न्यायाधीश की जो मैक्सिमम एज वाला है ना हिसाब किताब, वो बताइएगा ज़रूर, आपको याद है या नहीं याद है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। तो इसने लिखा आर्टिकल 226 के तहत मूल अधिकारों को प्रवर्तित करने के लिए और किसी अन्य प्रायोजन के लिए जो है रिट जारी करने की शक्ति होती है हाई कोर्ट के पास। मतलब इसने ये बोला है कि हाई कोर्ट के पास एक शक्ति होती है। क्या शक्ति होती है दोस्तों? कि जो हमारे फंडामेंटल राइट्स है अगर उसका उल्लंघन हो रहा है तो आप जो है सीधे हाई कोर्ट जाइए और ये क्या करेगा, रिट जारी कर देगा। तो एक तो फंडामेंटल राइट के लिए रिट जारी करता है या अन्य प्रयोजन के लिए भी ये रिट जो है रिट जारी कर सकता है। कौन? हाई कोर्ट। यानी कि फंडामेंटल राइट और अन्य प्रयोजन के लिए जो हाई कोर्ट है रिट जारी कर सकता है। वहीं अगर हम सुप्रीम कोर्ट की बात करते हैं तो गाइस सुप्रीम कोर्ट भी रिट जारी करता है, लेकिन सिर्फ और सिर्फ किस पे? फंडामेंटल राइट्स पे करता है, अन्य प्रयोजन पे नहीं करता है, सिर्फ और सिर्फ फंडामेंटल राइट्स के लिए करता है। चलिए, तो इसने लिखा है आर्टिकल 227 के अंतर्गत, तो ये आर्टिकल भी याद कर लीजिएगा गाइस। अब इसने कहा आर्टिकल 227 के अंतर्गत हाई कोर्ट अपनी आधिकारिकता वाले क्षेत्र, राज्य क्षेत्र के सभी न्यायालयों पर क्या है, अधीक्षण करने की शक्ति रखता है। तो गाइस ये काम जो है ना सुप्रीम कोर्ट नहीं करता है। तो यहाँ हम कह सकते हैं हाई कोर्ट के पास थोड़ी शक्तियाँ ज़्यादा हैं, किससे? सुप्रीम कोर्ट से। तो ये क्या करता है, जो हाई कोर्ट के नीचे वाले जो न्यायालय होते हैं, मतलब उनके राज्य क्षेत्र के जितने भी न्यायालय होते हैं उसकी, उस पर ये क्या करता है, अधीक्षण करता है। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते अब लिखा है वर्तमान में उच्च न्यायालय की जो संख्या है वो है 25। देखिए हमारे पास राज्य कितने हैं अभी वर्तमान में 28 और केंद्र शासित प्रदेश कितने हैं आपके पास 8, ठीक है, यानी कि 28 और 8 हो गए मिला के 36, ठीक है। अब चलिए बात करते हैं हमारे पास कितने हाई कोर्ट हैं प्रेजेंट में। तो इसने कहा वर्तमान में जो सुप्रीम सॉरी हाई कोर्ट है उसकी संख्या कितनी हो गई 25, तथा उसमें 7 का क्षेत्राधिकार एक से अधिक राज्य या संघ राज्य क्षेत्र पर है। मतलब इसने कहा कि हमारे पास देखिए 28 राज्य और 8 केंद्र शासित प्रदेश हैं, लेकिन जो है हमारे पास टोटल कितने हाई कोर्ट है भारत में इस वक्त 25। तो 25, अब इसने कहा जिसमें से 7 जो ऐसे हैं ना जिसमें एक राज्य, जो एक राज्य या एक से, जो एक से अधिक राज्यों के लिए है, एक नहीं, एक से अधिक राज्यों या फिर एक राज्य और एक यूनियन टेरिटरी, ऐसे हो सकता है। तो कुल मिला के हमारे पास कितने हाई कोर्ट हैं 25, ठीक है। मतलब कुछ हाई कोर्ट शेयर हो रहे हैं दो राज्यों के बीच में या एक राज्य और यूनियन टेरिटरी के बीच में। चलिए आगे बढ़ते हैं गाइस यहाँ पे। जैसे अब यहाँ इसने कहा कि दिल्ली और जम्मू कश्मीर ऐसे दो केंद्र शासित प्रदेश हैं जिनके अपने हाई कोर्ट हैं।
पढ़नी है देनी क्या
तो हम क्या समझ रहे हैं यहाँ पे, ये एक यूनियन टेरिटरी है और ये भी एक यूनियन टेरिटरी है, यानी कि संघ राज्य क्षेत्र यानी कि केंद्र शासित प्रदेश है।
अरे बोलिए बोलिए हटा फ़ोटो डाल के सबके सामने परेशान हो जाते हैं। अब शादी कर ली फिर डाली।
और सिर्फ और सिर्फ ये दो यूनियन टेरिटरी है आउट ऑफ एट, मतलब सिर्फ दो, कितने आठ में से दो के पास जो है हमारे पास क्या है, अपने हाई कोर्ट है।
ना ना फिर
मतलब दिल्ली के पास भी अपना हाई कोर्ट है और जम्मू कश्मीर के पास भी अपना हाई कोर्ट है, और किसी भी केंद्र शासित प्रदेश के पास अपना हाई कोर्ट नहीं है, वो साझा कर रहे हैं किसी राज्य के हाई कोर्ट के साथ।
ये मैं शर्त लगा रहा हूँ ये मैं शर्त लगा रहा हूँ कि हो जाएँगी मैं शर्त लगा रहा हूँ।
चलिए लिखा है जबकि अन्य केंद्र शासित प्रदेश विभिन्न राज्य या संघ राज्य क्षेत्रों के उच्च न्यायालयों के न्यायिक क्षेत्र में आते हैं, ठीक है।
जाएँगे मेरा तो भरोसा उठ
जैसे अंडमान निकोबार की बात करें तो गाइस ये किसके हाई कोर्ट से काम चला रहा है, तो वो कलकत्ता हाई कोर्ट से काम चला रहा है।
मुझे ये लगता था कि शायद शायद वापस आ जाए, शायद पता नहीं मेरे लिए वापस आ जाए, ये लगता था।
चलिए वैसे और भी हैं, जैसे आपका चंडीगढ़ है वो किससे चला रहा है गाइस बताइएगा कमेंट करके, तो ये तो बहुत आसान है।
अभी मैंने बर्थडे में पूछा था तो नहीं।
वैसे लिखा है यहाँ पे देखिए, संसद उच्च न्यायालयों के न्यायिक क्षेत्र में विस्तार कर सकती है।
ये बहुत हरामी बात है।
कौन कर सकती है? उच्च न्यायालय की इम्पोर्टेंट इम्पोर्टेंट है कि उच्च न्यायालय के न्यायिक क्षेत्र में विस्तार करने का काम जो है विधानसभा का या फिर विधानमंडल का ना होके किसका है, संसद का है।
हम तो काम आए देखते हैं।
तो आर्टिकल 241 के तहत संसद विधि द्वारा किसी संघ राज्य क्षेत्र के लिए उच्च न्यायालय गठित कर सकती है, ठीक है।
लौंडे तो लौंडा नहीं है।
मतलब संसद क्या कर सकती है, किसी यूनियन टेरिटरी के लिए हाई कोर्ट का गठन कर सकती है, ठीक है।
पैसे देखा होगा।
ऐसे राज्य क्षेत्र में किसी उच्च न्यायालय को इस संविधान के सभी और किन्हीं प्रयोजनों के लिए हाई कोर्ट घोषित कर सकती है, ठीक है।
चलो यार
तो यहाँ पे लिखा है सर्वप्रथम 1862 में क्रमशः कलकत्ता, बम्बई, मद्रास।
ये ये कागज़ संवेदना निदेशालय लाऊँगी।
तो हम अभी कहाँ पहुँचे हुए गाइस, भारत की, भारत आज़ाद हुआ है उससे पहले, तो 1862 की ये बात कर रहा है। तो यहाँ पे कलकत्ता, बम्बई एंड मद्रास, ठीक है, उच्च न्यायालय की स्थापना की गई थी। सबसे पहले ये तीन, यहाँ तीन जगहों पे हाई कोर्ट थे, तो इंपॉर्टेंट है गाइस, याद रखिएगा।
हाँ
फिर इसने कहा जो इलाहाबाद उच्च न्यायालय की स्थापना 1866 में की गई थी, देखिए इसके बाद। फिर इसमें लिखा है कि उत्तर पश्चिमी प्रांत हेतु उच्च न्यायालय के रूप में आगरा में सदर दीवानी अदालत के स्थान की, के स्थान पर हुई थी, ठीक है,
जैसा सब हम्म,
जिसमें 1869 में इलाहाबाद स्थान, जिसे सॉरी जिसे 1869 में इलाहाबाद स्थानांतरित कर दिया गया और वर्ष 1919 में वर्तमान नाम दिया गया, जो अभी वर्तमान में नाम है, ठीक है।
सही है।
अब लिखा है संविधान में भाग 6 के अध्याय 6 के तहत आर्टिकल 2, अब देखिए कुछ नया आ गया गाइस, हाई कोर्ट वाला जो उच्च न्यायालय है हमने उसकी बात कर दी, खत्म।
और सुना कहाँ है? किसके साथ?
अब हम बात करेंगे अधीनस्थ न्यायालय की। हाई कोर्ट हम कौन से भाग में पढ़ रहे थे? भाग 6 में, और अध्याय 5 में पढ़ रहे थे हाई कोर्ट को, ठीक है।
कहाँ के दोस्त? कहाँ के दोस्त?
तो यहाँ पे अधीनस्थ न्यायालय भाग 6 और जो आपका अध्याय है वो है 6, हाई कोर्ट के लिए अध्याय था 5।
ग्लासगो में कौन है तेरे साथ?
और फिर आर्टिकल्स की भी बात करिए तो आर्टिकल कहाँ से कहाँ तक है अधीनस्थ न्यायालय के लिए हमारे संविधान में 233 से लेकर 237 तक, ठीक है।
कहाँ के दोस्त है ये? तो कैसे निकली तू?
तो ये किसका प्रावधान करता है? अधीनस्थ न्यायालयों का प्रावधान करता है।
कैसे निकली?
चलिए आगे बढ़ते हैं। इसमें लिखा है 233(1 के अनुसार किसी राज्य में जिला न्यायाधीश नियुक्त होने वाले व्यक्तियों की नियुक्ति तथा जिला न्यायाधीश की पद स्थापना और प्रोन्नति उस राज्य का राज्यपाल ऐसे राज्य के संबंध में आधिकारिकता का प्रयोग करने वाले उच्च न्यायालय से परामर्श करके करेगा, ठीक है।
हाँ। अच्छा। तो वो वापस कभी नहीं आया फिर छोड़ा क्यों यहाँ
तो गाइस यहाँ पे बात हो रही है अधीनस्थ न्यायालय की, तो यहाँ पे कहानी है, देखिए अब यहाँ पे कहानी है गाइस किसकी, देखिए अभी तक हम बात करते हैं प्रेसिडेंट की, यहाँ हम बात करेंगे राज्यपाल की।
तो महीना नहीं होगा।
अब कहानी किस किससे रिलेटेड है?
तू भी टीचर देखी वहीं जाके?
राज्यपाल करेगा जो करेगा, ठीक है, या अधीनस्थ न्यायालय के लिए। तो जिला जिला न्यायाधीश है उसकी नियुक्ति, जो भी व्यक्ति है उसकी नियुक्ति और जिला न्यायाधीश की पद स्थापना और प्रोन्नति उस राज्य का राज्यपाल, ठीक है, उस राज्य का राज्यपाल ऐसे राज्य के संबंध में आधिकारिकता का प्रयोग करने वाले उच्च न्यायालय से परामर्श करके करेगा।
कहाँ गायब हुआ था वो? अरे कहाँ से
यानी नियुक्ति कौन करेगा? गवर्नर करेगा यहाँ पे। लेकिन परामर्श किससे लेगा? परामर्श किससे लेगा गाइस? उस जो राज्य है उसका जो भी हाई कोर्ट है ना, उसके न्यायाधीशों से परामर्श करके क्या करेगा?
बढ़िया है।
ये नियुक्ति करेगा। कौन? राज्यपाल करेगा। तो यहाँ पे खेल होता है राज्यपाल का, मतलब यहाँ पे शक्ति किसके पास है?
क्या खाया पिया क्या है?
राज्यपाल की। हाई कोर्ट के लिए शक्ति किसके पास है? प्रेसिडेंट के पास है। एंड सुप्रीम कोर्ट के लिए भी प्रेसिडेंट के पास है, नियुक्ति वियुक्ति के वाली जो है। अब यहाँ लिखा है आर्टिकल 234 के अनुसार जिला न्यायाधीशों से भिन्न व्यक्ति
अच्छा मुझे लगा घर में खा रहा है।
कि किसी राज्य के न्यायिक सेवा में नियुक्ति उस राज्य के राज्यपाल द्वारा राज्य लोक सेवा आयोग यानी कि जो आपका है स्टेट पब्लिक सर्विस कमीशन से ऐसे राज्य के संबंध में आधिकारिकता का प्रयोग करने वाले उच्च न्यायालय से परामर्श करने के पश्चात और राज्यपाल द्वारा इसके लिए बनाए गए नियमों के अनुसार की जाएगी।
कॉन्ट्री कर ली हम्म, ये यार ये भी बहुत खराब हो गई है, ये तो बंद करना है। नहीं अरे बहुत बड़ा शौक लगा यार।
तो गाइस फिर से इसमें हम बात कर रहे हैं जिला न्यायाधीशों से अलग अगर कोई व्यक्ति है उसको न्यायिक सेवा में नियुक्ति करनी है, काम कौन करेगा गाइस यहाँ पे?
अरे वहाँ तो पता विदेश है नहीं पाई ये विदेश विदेश लाइन लगाना थोड़ी है ना।
राज्यपाल, एस पी एस सी और जो आपके ऐसे राज्य से संबंधित आधिकारिकता का प्रयोग करने वाले high court, high court, S P S C and high court, वहाँ पे जो हाई कोर्ट है उसके परामर्श से करेगा। कौन करेगा?
और अपना पता नहीं बताया कहाँ सीखे रहो फिर।
राज्यपाल, राइट, नियुक्ति। आगे बढ़ते हैं। अब लिखा है आर्टिकल 235 के तहत हाई कोर्ट यानी कि उच्च न्यायालय अधीनस्थ न्यायालयों पर नियंत्रण रखता है।
कितने दिनों में फिर अक्टूबर को नौ अक्टूबर को हो जाएगा है।
मतलब इसने कहा हाई कोर्ट किस पे नियंत्रण रखता है? अधीनस्थ न्यायालय पर। तो लोक अदालतों के माध्यम से सामान्य न्यायालयों में लंबित मामलों का दोनों पक्षों के मध्य समझौते के आधार पर निपटारा किया जाता है।
दो महीने हो गए हमें पता भी ना लगे। तो तू हल्द्वानी कब जाएगा फिर?
किसके द्वारा किया जाता है? लोक अदालतों के माध्यम से किया जाता है, ठीक है। तो लोक अदालत कब हम लाते हैं गाइस? जैसे कि आपका जो सामान्य न्यायालय है, जैसा सपोज कि हाई कोर्ट है, वहाँ पे कोई मामला हो गया लंबित, तो दोनों पक्षों में मध्यस्थ सम, अगर दोनों पक्ष क्या है समझौता करना चाह रहे हैं तो, तो इसका निपटारा कौन करेगा?
हेलो।
लोक अदालत करेगा, ठीक है। अब इसमें दीवानी मामलों के साथ साथ आपराधिक मामले पर भी विचार किया जाता है।
क्या जी?
मतलब ऐसा नहीं है सिर्फ और सिर्फ इसमें समझौता दीवानी मामले पर ही हो पर ही होगा, इसमें आपराधिक मामले भी आ जाते हैं।
वी फिफ्टी फाइव न्यू न्यू है क्या?
तो लोक अदालतों में वर्तमान या जो सेवानिवृत्त न्यायाधीश, अधिकारी एवं विधि ज्ञान रखने वाले व्यक्ति पीठासीन अधिकारी होते हैं। तो गाइस कौन होता है?
हाँ हाँ।
लोक न्यायालय, जो लोक अदालत है उसमें पीठासीन अधिकारी कौन होता है? जो वर्तमान या सेवानिवृत्त न्याय, न्यायिक अधिकारी और विधिक ज्ञान रखने वाला कोई व्यक्ति है वो, ठीक है।
अच्छा अच्छा।
फिर आगे बढ़ते हैं, इसमें लिखा है ग्राम न्यायालय अधिनियम 2008 के तहत ग्राम न्यायालय को सिविल और आपराधिक दोनों ही मामले की सुनवाई का अधिकार है।
अच्छा तो भाई प्रोसेस करा दो दोबारा।
तो गाइस ग्राम, ये भी क्वेश्चन अच्छा है कि ग्राम न्यायालय को कौन-कौन से मामले की सुनवाई ग्राम न्यायालय कर सकता है।
नहीं अभी तो वो ऐसे ही रट गया वहाँ कि वो सात दिन की फ़ाइल होती है, समझ गई होंगी दोबारा भेजनी
तो गाइस वो सिविल मामले की भी कर सकता है सुनवाई एंड आपराधिक मामले की भी कर सकता है। और किस अधिनियम के तहत करेगा? ग्राम न्यायालय अधिनियम 2008 के तहत करेगा।
नहीं वो तो टेबल में लोड नहीं होगी, एक बार टेबल में चेक कर लियो।
तो गाइस चलिए तो दोस्तों यहाँ पे क्या करते हैं, इस वीडियो को करते हैं एंड जो क्वेश्चन आंसर वाला राउंड है वो हम अपनी नेक्स्ट वीडियो में ले आएंगे, ठीक है। तो यहाँ पे अभी फ़िलहाल इस वीडियो को एंड करते हैं, मिलेंगे आपसे नेक्स्ट वीडियो में आगे के पार्ट के संग। सिर्फ और सिर्फ क्वेश्चन आंसर रह जाएंगे गाइस। तो अगर आपको वीडियो पसंद आई तो वीडियो को करिएगा लाइक एंड चैनल को करिएगा सब्सक्राइब अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो। चलिएगा इस यहाँ पे करते हैं वीडियो को एंड, मिलेंगे आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।